इस बार कैबिनेट की मीटिंग जालंधर में होगी और उसके बाद सरकार आपके द्वार प्रोग्राम जो है वो Punjab सरकार के द्वारा चलाया जाएगा। क्या कुछ खास रहेगा, कौन कौन वहाँ पर उपलब्ध होगा और जो समस्याएं हैं उनको किस तरह से ठीक किया जाएगा, क्या कुछ उसमें रहेगा, बातचीत करेंगे। हमारे साथ चीफ स्पोक्स पर्सन मलविंदर कंग हैं, उनसे जानते हैं। मलविंदर जी, आपसे जानना चाहेंगे कि सरकार आपके द्वार जो है इस प्रोग्राम में क्या कुछ खास रहने वाला है।
नहीं, इसका बेसिक कंसेप्ट ये है भी लोगों की जो खज्जल खुआरी है सरकारी दफ्तरों में या चंडीगढ़ में आके, तो ये हमने मुख्यमंत्री जी का एक इनिशिएटिव है कि हमारी जवाबदेही है लोगों के प्रति। तो वो पहले संगरूर और धूरी में ये प्रोग्राम ऑलरेडी कर चुकी है सरकार, जिसमें Punjab सरकार के सभी मंत्री साहिबान और सीनियर ऑफिशियल्स जो हैं अलग अलग ज़िलों में जाके लोगों से सीधा राब्ता करेंगे, उनके मसलों को लेकर चर्चा भी करेंगे और हल भी करेंगे। तो और ज़मीनी स्तर पर क्या आ, किस तरह से सरकार का कामकाज है उसका फीडबैक भी आता है, लोगों की एक्चुअल समस्याएं क्या हैं वो भी सामने आती हैं। तो आ, ये एक बहुत ही आ, आ, सरकार का ऐसा इनिशिएटिव है जिसमें एक हमारी जो जवाबदेही है Punjab के लोगों के प्रति वो दर्शाती है।
सर, इसमें जो लोग हैं वो किस तरह से पार्टिसिपेट कर सकते हैं, यानी कि अगर किसी को अपनी समस्या कोई लेकर आनी हो तो वो किस तरह से पहुंचेगा वहां पर?
उसमें बड़ा स्पष्ट है, हमारे जो कंसर्न एम एल ए साहिबान हैं, जो उस डिस्ट्रिक्ट में ऑफिशियल साहिबान हैं, उनके थ्री जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, चाहे वो यूनियंस हैं, सरपंच साहिबान हैं, ब्लॉक समिति मेंबर साहिबान हैं, अलग अलग जो रिप्रेजेंट करते हैं समाज के अलग अलग वर्गों को, उनको बुलाया जाता है प्रॉपर और सरकार की तरफ से, और फिर सीधा राब्ता जो है उनसे किया जाता है।
मलविंदर जी, कल जो कैबिनेट मीटिंग है वो भी जालंधर में ही रहने वाली है, क्या इस तरह आगे भी रहेगा कि जहां जहां कैबिनेट मीटिंग होगी वहां वहां ये जो सरकार आपके द्वारा प्रोग्राम में किए जाएंगे?
ये तो ऑलरेडी मुख्यमंत्री जी कह चुके हैं कैबिनेट की मीटिंग्स ना सिर्फ शहरों में बल्कि जो रूरल एरियाज़ हैं, गांव देहात है, वहाँ भी होंगी। देखिए, अल्टीमेटली सरकार का मकसद तो यही है कि जो लोगों की उम्मीदें हैं, लोगों के प्रति आपकी जवाबदेही है, जो जिम्मेवारी है, उनको मेरिट के आधार पर आप निपटाएं। ये नहीं है कि आप सत्ता में आ गए तो आप बड़े बड़े बंगलों में शिफ्ट होके और आराम से अपनी ज़िंदगी जिए, ये नहीं है। सरकार का तो एक ये एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये कोई ताज नहीं है, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो हम रिस्पॉन्सिबिलिटी ये एक नए तरीके से वैसे जैसे धूरी में किया है मुख्यमंत्री जी ने, लोगों से भी सीधा संपर्क है और लोगों के जो नुमाइंदे रहेंगे उनसे भी सीधा, और कंसर्न ऑफिशियल मौके पे ही रहेंगे।
साथ के साथ मतलब कि सॉल्यूशन जो है वो होते रहेंगे।
डेफिनेटली डेफिनेटली जो देखिए ये गैप नहीं होना चाहिए चंडीगढ़ और गांव का, वो जो गैप है वो भी ख़त्म होगा और जो लूप होल्स बीच में कहीं कहीं रहते हैं, अगर ब्लैक शीप हैं जो, वो उनकी चीज़ें भी सामने आएंगी।
जी, आज पटियाला में एक बस स्टैंड का उद्घाटन किया गया है, कितना फ़ायदा आप मानता है इससे लोगों को होगा?
फ़ायदे वाली बात नहीं है। देखिए, बेस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर देना स्टेट की जिम्मेवारी है और टाइम बाउंड करना और आ, लोगों की सहूलत को उसमें इम्पोर्टेंस देना, प्रायोरिटी देना, ये सरकार की जिम्मेवारी है। क्योंकि पटियाला की डिमांड भी है और ये मुझे लगता है इससे ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट को जहाँ अच्छे सुविधा लोगों को अच्छी मिलेगी, ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट को भी फ़ायदा होगा। तो ये एक सरकार का लोगों को जो उनका ध्यान रखना है, उनकी सेवाओं को ध्यान में रखते हुए ये काम ये करती है। ये ना सिर्फ बस स्टैंड, ये तो हॉस्पिटल है, स्कूल है, सभी जो लोगों से संबंधित चीज़ें हैं, सरकार उसको बेहतर करने की कोशिश कर रही है।
जी कंग साहब, एक चीज़ और, जैसे ही जालंधर चुनाव जीता उसके बाद अचानक से खबर आ गई कि बिजली के जो रेट हैं वो बढ़ा दिए गए हैं, तो इसको लेकर के विरोधी जो हैं लगातार निशाना साध रहे हैं सरकार पर, इसको किस तरह से देखते हैं, चाहे वो सुखबीर बादल हों, प्रताप बाजवा हों या फिर नवजोत सिंह सिद्धू हों?
देखिए, बिजली जो P S P C L है हमारा अदारा, उसके खर्चे जो हैं उनको अचीव करने के लिए काफ़ी दो तीन साल से जो उनको उनके बढ़ना ही था, जिस बड़ा स्वाभाविक था टैरिफ बढ़ना है, क्योंकि नई रिक्रूटमेंट्स हो रही हैं, नए डेवलपमेंट प्रोजेक्ट चल रहे हैं, तो बिजली की नई लाइनें डाली जा रही हैं, तो स्वाभाविक तौर पे है। लेकिन इसमें Punjab सरकार ने बड़ा ध्यान रखा है, जो टैरिफ इंक्रीज़ हुआ है वो इंक्रीज जो है Punjab सरकार पे करेगी, लोगों पे इसका कोई असर नहीं पड़ेगा। लोगों की जो तीन सौ यूनिट पर मंथ जो हर एक हाउस होल्ड को आ, किसी पर्टिकुलर कैटेगरी के लिए नहीं है, हर एक हाउस होल्ड, वो जारी रहेगी और लोगों को फ्री बिजली मिलती रहेगी, किसानों को सब्सिडाइज बिजली मिलती रहे।
पर इसमें देखा जाए अगर यूनिट बढ़ जाती है, छह सौ यूनिट से ज़्यादा का अगर बिल आता है, तो क्या ये चार्जेस उस पर लगे हुए आएंगे?
नहीं नहीं नहीं, छह सौ यूनिट तो फ्री है, उसके ऊपर तो जो ऑलरेडी जो क्राइटेरिया पुराना है वो वो ही जारी रहेगा।
सब्सिडी इस पर मिलेगी?
नहीं, देखिए उसमें ये है, छह सौ यूनिट्स के ऊपर अगर तो किसी जनरल कैटेगरी से संबंधित आदमी है, यानी कि जो अफोर्ड कर सकता है, अदरवाइज जो नॉर्मल मीडियम फैमिली है, मिडिल क्लास है, वो तो छह सौ यूनिट सफिशिएंट है। और हमने अपने पिछले छः सात महीनों के बिल ये दर्शाते हैं <clears throat> कि उसमें नब्बे परसेंट के करीब लोग कवर हो रहे हैं। तो जो अफोर्ड कर सकते हैं वो तो छह सौ यूनिट के ऊपर अगर आएगा तो पूरा देंगे। जो हमारी रिजर्व कैटेगरीज हैं, चाहे वो फ्रीडम फाइटर हैं, एस सी बी सी भाईचारा है, उनके लिए सिर्फ ऊपर वाला ही देना पड़ेगा।
मतलब इसमें जो नए रेट बढ़ाए गए हैं, मेरा सवाल पहले भी है।
वो Punjab सरकार अफोर्ड करेगी, वो नए रेट वो Punjab सरकार अफोर्ड करेगी।
जी, तो सरकार आपके द्वार के तहत जो प्रोग्राम रहने वाला है उसमें मुख्यमंत्री भी शामिल रहेंगे और इलाके के जो नुमाइंदे हैं, चाहे वो विधायक हो, अधिकारी हो, सभी उसमें आएंगे और लोग जो हैं अपने इलाके के विधायक तक जा करके या कंसर्न जो आ, उनके अधिकारी हैं उनसे बातचीत करके अपनी जो समस्याएं हैं वो रख सकते हैं और उसमें उसका सॉल्यूशन पा सकते हैं। वीडियो जर्नलिस्ट सूरज के साथ Khabrain Abhi Tak के लिए चंडीगढ़ से हरसिमरत।